Welcome again my friends and dear student, myself Mahendra Devanda. आज हम बात करने वाले हैं structure and function of mitochondria. Mitochondria की संरचना और उसके कार्यों के बारे में हम जानकारी प्राप्त करेंगे। यहाँ एक हमें सेल दिखाई दे रही है, ये एक कोशिका है, सेल है। इस सेल में हमें सेल में पाए जाने वाले डिफरेंट ऑर्गेनेल्स भी दिखाई दे रहे हैं, जैसे कि सेंट्रियोल, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, जिसके दो प्रकार होते हैं, एक होता है रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और दूसरा जो होता है उसको कहते हैं स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। इसके अलावा गोल्जी अपरेटस, राइबोसोम्स, वैक्यूल्स और माइटोकॉन्ड्रिया। इस वीडियो में हम माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में हम जानने का प्रयास करेंगे। लाइसोसोम, बाहर की कवरिंग प्लाज्मा मेम्ब्रेन, अंदर जो लिक्विड भरा हुआ होता है वो होता है साइटोप्लाज्म, सेल का सेंटर न्यूक्लियोलस, और ये न्यूक्लियोलस जो पाया जाता है कोशिका के जो मेन सेंटर में पाया जाता है, जो न्यू न्यूक्लियस जिसको हम केंद्रक कहते हैं, केंद्रक के अंदर न्यूक्लियोलस पाया जाता है। इस सेल में ये जो माइटोकॉन्ड्रिया है, ये एक माइटोकॉन्ड्रिया है। इस माइटोकॉन्ड्रिया को हम विस्तार से जानेंगे कि ये माइटोकॉन्ड्रिया जो है किस प्रकार का होता है। तो हम इस वीडियो में जो बात करेंगे, बेसिक माइटोकॉन्ड्रिया क्या है, इसकी हिस्ट्री यानी इसके जो विकास होता है, इसका नाम किसने दिया, उनके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। अकरेंस, माइटोकॉन्ड्रिया कौन सी सेल्स में पाया जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया के नंबर किस प्रकार से सेल में वेरिएट करते हैं, शेप एंड साइज, आकार और आकृति किस प्रकार की होती है, माइटोकॉन्ड्रिया की structures, chemical composition of mitochondria, mitochondria का केमिकल कंपोजिशन, रासायनिक संगठन किस प्रकार का होता है, माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए के बारे में बात करेंगे, and function of mitochondria, mitochondria के क्या-क्या कार्य होते हैं। तो सबसे पहले बेसिक बातें जानते हैं माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में। माइटोकॉन्ड्रिया सेल में पाए जाने वाला एक सेल ऑर्गेनेल है, कोशिका का अंगक है। माइटोकॉन्ड्रिया एक वर्ड जो है ये प्लूरल वर्ड है, बहुवचन में हम इसको माइटोकॉन्ड्रिया नाम दिया गया है। इसकी सिंगुलर जो फॉर्म होती है माइटोकॉन्ड्रियन होता है इसका नाम। अगर हम एक ही सिर्फ एक सिंगल माइटोकॉन्ड्रियन, एक माइटोकॉन्ड्रिया की बात करें तो उसको माइटोकॉन्ड्रियन कहा जाता है। Mitochondria is a double membrane bounded cell organelles. Mitochondria जो होता है वो double membrane bounded cell organelle है, मीन्स इसमें दो मेम्ब्रेन पाई जाती है। जैसे कि ये माइटोकॉन्ड्रिया है, माइटोकॉन्ड्रिया में ये बाहर की मेम्ब्रेन है और अंदर वाली मेम्ब्रेन इस तरह पाई जाती है। ये double membrane bounded cell organelle है जो कोशिका में पाया जा रहा है। Mitochondria word originate from Greek language. Greek language से माइटोकॉन्ड्रिया का ओरिजिन हुआ है, जिसमें ग्रीक में माइटो का मतलब होता है थ्रेड और कॉन्ड्रियन का मतलब होता है ग्रेन्यूल्स। थ्रेड का मतलब होगा धागे समान और ग्रेन्यूल्स यानी कण के समान। ये दिखने में हमें जब हम इसको देखें तो ये ग्रेन्यूल की तरह दिखाई देता है, लेकिन हम जब इसकी डिटेल स्ट्रक्चर देखें तो ये थोड़ा सा लंबा रोड के समान संरचना रखता है। माइटोकॉन्ड्रिया ग्रेन्युलर और filamentous like structure in cytoplasm, यह कोशिका द्रव में पाई जाने वाली संरचना है। Mitochondria site for beta oxidation. Beta oxidation की जो प्रोसेस है वो माइटोकॉन्ड्रिया में होती है। क्रेब जो साइकिल होता है वो अभी माइटोकॉन्ड्रिया में संपादित होता है। ETS electron transport system, electron transport system ये भी माइटोकॉन्ड्रिया में संपादित होता है, जिसमें ऑक्सीडेटिव फास्फोराइलेशन की प्रक्रिया के द्वारा एटीपी का निर्माण होता है। Semi autonomous cell organelles, mitochondria को सेमी ऑटोनोमस सेल ऑर्गेनेल्स कहा गया है। देखो एक वर्ड है ऑटोनोमस। ऑटोनोमस का मतलब क्या होता है? ऑटोनोमस का मतलब हो गया जो कि अपने आप पर पूरी तरह से निर्भर होता है। जैसे आप अगर कोई काम संपूर्ण कर सकते हैं अकेले तो इसका मतलब आप ऑटोनोमस हो गए, लेकिन कुछ चीज़ों में आप किसी दूसरे की मदद लेते हैं तो आप कहें कि सेमी ऑटोनोमस है। तो जो माइटोकॉन्ड्रिया है उसको सेमी ऑटोनोमस सेल ऑर्गेनेल कहा गया है, क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया पूरी तरह से अपने आप पर निर्भर नहीं होता है, पूर्णतः अपने आप पर काम नहीं कर सकता है। हालांकि माइटोकॉन्ड्रिया के पास खुद का डीएनए ज़रूर होता है, लेकिन वो केंद्रक में पाए जाने वाले डीएनए से भी सूचना प्राप्त करता है। इसलिए ये कुछ हद तक जो केंद्रक में जो डीएनए पाया जाता है उसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है।
माइटोकॉन्ड्रिया को ट्रांसड्यूसर ऑफ एनर्जी किया जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया मतलब जो एनर्जी है उसका रूप बदला जाता है माइटोकॉन्ड्रिया के द्वारा। किस प्रकार से? Mitochondria convert of static energy into a dynamic energy. Mitochondria जो एक स्थिर, स्थिर जो ऊर्जा होती है उसको गति ऊर्जा में बदल देता है। जैसे कि हमारे भोजन में जो ऊर्जा स्थिति अवस्था में, स्थिर अवस्था में है, या जो ग्लूकोज मॉलिक्यूल है वो एक स्थिर अवस्था में है, उससे डायनेमिक यानी एटीपी जनरेट करने का काम माइटोकॉन्ड्रिया करता है। नेक्स्ट है माइटोकॉन्ड्रिया को power house of cell. Power house, power house का मतलब जहाँ से पावर शक्ति मिल सके, ऐसा घर जहाँ से शक्ति मिल सके। और वो कोशिका का ऐसा घर कौन सा है? वो माइटोकॉन्ड्रिया है। ऐसा क्यों? क्योंकि एक सेल को ऊर्जा के लिए जो एटीपी बनती है वो माइटोकॉन्ड्रिया के द्वारा बनाई जाती है। यानी production of energy from food, भोजन से जो एनर्जी बनाने का काम होता है वो माइटोकॉन्ड्रिया के द्वारा किया जाता है। यहाँ डायग्राम में ये माइटोकॉन्ड्रिया की आपको स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है। इसमें दो मेम्ब्रेन पाई जाती है। ये होती है, ये जो ये मेम्ब्रेन है ये है आउटर मेम्ब्रेन, और दूसरी जो है ये है, ये जो मेम्ब्रेन है जो इस तरह फोल्डेड हुई हुई है ये है इनर मेम्ब्रेन। इसलिए ये double membrane bounded cell organelle है। अब हम इसके इतिहास से संबंधित यानी इसकी जो खोज हुई है, किस तरह इसको नाम दिए गए हैं, उसके बारे में हम जानते हैं। Mitochondria name given by Carl Benda. Benda वैज्ञानिक द्वारा माइटोकॉन्ड्रिया नाम दिया गया। Mitochondria discovered by Albert von Kölliker. Albert von Kölliker द्वारा इसको खोजा गया था in muscle cell of insect and called sarcosome. इन्होंने जो माइटोकॉन्ड्रिया को खोजा था वो जो इंसेक्ट होते हैं उनकी मसल सेल्स में, और इनमें मसल्स जो रेखित मसल्स हैं, रेखित मसल्स इनमें पाई जाती है, और उन्होंने थाई मसल्स ऑफ कॉकरोच में ये डिस्कवर किया था। W Fleming gave name phyla. Mitochondria को फाइला नाम फ्लेमिंग द्वारा दिया गया था। एक इम्पोर्टेंट स्टेन है Janus green B. Janus green B is a mitochondrial stain. Mitochondria को स्टेन करने के लिए जेनस ग्रीन बी का यूज़ किया जाता है। यूज बाय लेनियोर मिचेलिस, इन्होंने इस स्टेन को यूज़ किया लियोनोर मिचेलिस ने। Janus green जेनस ग्रीन बी क्या करता है? वाइटल स्टेन है to observe mitochondria in a living cell. एक जीवित कोशिका में माइटोकॉन्ड्रिया को देखने के लिए जेनस ग्रीन बी स्टेन का यूज़ किया जाता है। इसके अलावा माइटोकॉन्ड्रिया को स्टेन करने के लिए क्रिस्टल वॉयलेट भी यूज़ किया जाता है, लेकिन crystal violet vital vital stain नहीं होता है। यानी हम जीवित कोशिका में माइटोकॉन्ड्रिया को देखने के लिए क्रिस्टल वॉयलेट स्टेन को यूज नहीं कर सकते हैं। मार्जिट नास, मार्जिट नास एंड सिल्वान नास, ये इन दो वैज्ञानिकों ने 1963 में isolated and identify the presence of DNA inside the mitochondria. Mitochondria के अंदर डीएनए को की डीएनए पाया जाता है, इसको पता करना और डीएनए से जो डीएनए को माइटोकॉन्ड्रिया से अलग करने का काम इन दो वैज्ञानिकों ने किया, मार्गरेट नास एंड सिल्वान नास द्वारा किया गया। फिलिस फिलिप सिक्विट्स द्वारा called the to mitochondria power house of cell. Power house of cell आपको पूछा जा सकता है कि पावर ऑफ सेल्स नाम जो वर्ड है किसके द्वारा माइटोकॉन्ड्रिया के लिए यूज़ किया गया था। अदर नेम ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया, इन सब के अलावा भी माइटोकॉन्ड्रिया के कुछ नाम हैं, जैसे कि chondriosome, chondriomite, plastosome, plastochondria, myochondria, chondrioplast, filamermuclis, bioplast. ये इतने सारे माइटोकॉन्ड्रिया के नाम हैं, अलग-अलग नाम हैं। बायोप्लास्ट जो नाम दिया गया था वो अल्टमान द्वारा दिया गया था। अब हम समझते हैं इसकी अकरेंस की, यानी माइटोकॉन्ड्रिया वास्तव में किन में पाया जाता है उसके बारे में हम समझते हैं। Mitochondria are found in all eukaryotic cell. Mitochondria सभी यूकैरियोटिक कोशिकाओं में पाया जाता है, एक्सेप्ट अपवाद स्वरूप मैच्योर आरबीसी में ये नहीं पाया जाता है, एब्सेंट होता है। मैच्योर आरबीसी में माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाया जाता है। आरबीसी में सेल ऑर्गेनेल, किसी भी प्रकार का सेल ऑर्गेनेल नहीं पाया जाता है, कोई एक भी सेल ऑर्गेनेल्स एब्सेंट होते हैं, ये सभी नहीं पाए जाते हैं। क्योंकि ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आरबीसी के अंदर प्रॉपर स्पेस ज़्यादा उपलब्ध हो जाता है हीमोग्लोबिन को वहाँ पर जगह बनने के लिए, और हीमोग्लोबिन जब ज़्यादा मात्रा में आरबीसी में उपस्थित रहेगा तो ऑक्सीजन को वो आसानी से कैरी कर देता है।
Mitochondria absent in prokaryotic cell. Prokaryotic कोशिकाओं में माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाया जाता है, एब्सेंट होता है। In prokaryotic cell contains mesosome for respiration. अब प्रोकैरियोटिक में जो माइटोकॉन्ड्रिया के समान कार्य कौन करेगा? मीजोसोम करेगा, क्योंकि यूकैरियोटिक सेल में माइटोकॉन्ड्रिया इन्वॉल्व होता है रेस्पिरेशन में, सेल्यूलर रेस्पिरेशन में मदद करता है और सेल्यूलर रेस्पिरेशन के थ्रू ये एटीपी जनरेट करता है ईटीएस के माध्यम से। ईटीएस इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम के थ्रू ये एटीपी जनरेट करता है। लेकिन प्रोकैरियोटिक में जो माइटोकॉन्ड्रिया के समान कार्य करता है वो है mesosome for respiration. Mesosome analogous to mitochondria, इसको मीजोसोम को माइटोकॉन्ड्रिया के एनालोगस समझा जाता है। प्रोकैरियोटिक में तो मीजोसोम पाया जा रहा है एंड यूकैरियोटिक में माइटोकॉन्ड्रिया पाया जा रहा है। यहाँ एक बैक्टीरिया दिखाया गया है, ये एक बैक्टीरियम की स्ट्रक्चर है। बैक्टीरियम में आप देख पा रहे होंगे इसमें ये तो इसका मेन जीनोम है, इसकी ये बाहर ये इसकी सेल वॉल है। सेल वॉल के अंदर की तरफ जो रेड कलर में आपको यहाँ पर फोल्डेड जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है ये मीजोसोम्स हैं। ये मीजोसोम जो मेम्ब्रेन है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, उसकी इनफोल्डिंग हो जाती है, अंदर की तरफ वो घूम जाती है और इस प्रकार की संरचना बना लेती है, यानी सेल वॉल और इसकी जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है ये इस तरह फोल्डेड हो जाती है और मीजोसोम का निर्माण करती है। इसमें वही एंजाइम्स पाए जाते हैं जो रेस्पिरेशन के लिए यूज़ किए जाते हैं। इस प्रकार इनको एक दूसरे के एनालोगस कहा जाता है। अब हम समझते हैं इनके माइटोकॉन्ड्रिया की साइज़ और इनके नंबर में, नंबर के बारे में हम जानकारी प्राप्त करते हैं। सबसे पहले हम साइज़ को देखें कि माइटोकॉन्ड्रिया की साइज़ कितनी होगी। माइटोकॉन्ड्रिया की आपने संरचना में देखा होगा कि माइटोकॉन्ड्रिया इस प्रकार की स्ट्रक्चर है, एक मेम्ब्रेन और ये सेकंड मेम्ब्रेन है जिसमें इनफोल्डिंग हो जाती है, अंदर की तरफ ये घूम जाती है और क्रिस्टी का निर्माण करती है। तो इसकी हम ये तो हो गया इसका डायामीटर, ये इसका हो गया डायामीटर और ये हो गई इसकी लेंथ। इसका जो डायामीटर होता है वो 0.5 टू 2 माइक्रोमीटर होता है, जबकि लेंथ की बात करें तो लेंथ 1 माइक्रोमीटर से 4 माइक्रोमीटर तक हो सकती है।
Smallest mitochondria 1 micrometer in yeast. Smallest जो माइटोकॉन्ड्रिया है वो यीस्ट में पाया जाता है। एंड लार्जेस्ट जो और जो माइटोकॉन्ड्रिया है वो egg cell of Rana pipiens. Rana pipiens actually एक फ्रॉग है, एक मेंढक है। मेंढक की जो एग सेल है उसमें सबसे बड़ा माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है। Inactive cell contain less number of mitochondria. जो निष्क्रिय जो कोशिका होती है या हम कहें अक्रिय जो कोशिका होती है उनमें माइटोकॉन्ड्रिया के नंबर कम होते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जो सेल एक्टिव होती हैं उनमें माइटोकॉन्ड्रिया के नंबर भी ज़्यादा होंगे, क्योंकि एक्टिव सेल एटीपी बनाने में पार्टिसिपेट कर रही है और एटीपी ज़्यादा बन रही है, इसका मतलब उसमें माइटोकॉन्ड्रिया की संख्या ज़्यादा होती है। The shape of mitochondria is highly variable. इसकी जो शेप होता है वो वेरी करता है। Ranges from short rod shape, ये rod shape to elongated filamentous form में ये पाया जाता है। अब हम बात करते हैं संख्या की कि माइटोकॉन्ड्रिया की संख्या एक कोशिका में कितनी होती है। आप जब एक कोशिका को देखते हैं तो कोशिका में सामान्यतया single cell contain 300 to 800 mitochondria in number. एक कोशिका में, एक सिंगल सेल में इतनी संख्या में 300 से 800 माइटोकॉन्ड्रिया आपको देखने को मिलते हैं। अब ये इसकी संख्या ये वेरी भी कर सकती है, इनसे कई कम भी हो सकती है और ज़्यादा भी हो सकती है। जैसे कि सिंगल माइटोकॉन्ड्रिया, सिर्फ एक ही mitochondria found in Micrasteriaceae, Micrasteriaceae, Chlorella, Chlorella, Micromonas, Micromonas, ये तीनों 1 2 एंड ये 3, ये तीनों ही ग्रीन एल्गी हैं और ये तीनों ग्रीन एल्गी में सिंगल सिर्फ एक माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है। इसके अलावा एंड ट्रिपेनोसोमा, ट्रिपेनोसोमा जो एक पैरासाइटिक प्रोटोजोअन्स है, प्रोटोजोआ जो फाइलम है उसका सदस्य है, सिंगल सेलुलर ये ऑर्गेनिज्म है, तो ट्रिपेनोसोमा में भी सिर्फ एक ही माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है। 20 to 25 mitochondria found in sperm, एक स्पर्म में लगभग 20 से 25 माइटोकॉन्ड्रिया पाए जाते हैं। Cell of muscles, kidney and glandular cells, यानी जो ग्रंथिल कोशिकाएं होती हैं, contain more number of mitochondria, या मसल्स की जो कोशिकाएं हैं, क्योंकि उसको मसल्स को ऊर्जा की आवश्यकता ज़्यादा होगी तो माइटोकॉन्ड्रिया के नंबर भी ज़्यादा होंगे। किडनी में क्योंकि उनका फंक्शनल होता है, ग्लैंडुलर सेल्स जो ग्रंथिल कोशिकाएं होती हैं, जैसे कि वो हार्मोन सिक्रीट कर रही है, एंजाइम का सिक्रीशन कर रही है, दो की एनर्जी में पार्टिसिपेट कर रही है, उनमें भी माइटोकॉन्ड्रिया का नंबर ज़्यादा होता है। More number of mitochondria present in animal cell than plant cell. एक हम नॉर्मल प्लांट सेल लें और एक नॉर्मल एनिमल सेल लें तो एनिमल सेल में आपको माइटोकॉन्ड्रिया का नंबर ज़्यादा मिलेगा एक प्लांट सेल की तुलना में।
अब हम बात करते हैं माइटोकॉन्ड्रिया की शेप के बारे में, हमें कैसे दिखाई पड़ता है। जनरल स्ट्रक्चर के बारे में बात करें तो यह ग्रेनुलर और फिलामेंटस रोड शेप स्ट्रक्चर में आपको देखने को मिलता है, लेकिन यीस्ट में ये स्फेरिकल यानी गोल के आकार का होता है। क्लोरेला, क्लोरेला आप जान चुके हैं एक ग्रीन एल्गी है, सिंगल सेलुलर ग्रीन एल्गी है, में ट्यूबुलर एंड ब्रांच्ड आपको माइटोकॉन्ड्रिया देखने को मिलता है। जैसे कि ये आपको यहाँ पर सेल दिखाई दे रही है। इस सेल में जब आप इस सेल को माइक्रोस्कोप से जब इसको ऑब्जर्व करेंगे तो आपको एक छोटी सी रोड नुमा संरचना जो दिखाई दे रही है, ये न्यू जो इसका जो माइटोकॉन्ड्रिया है इस तरह से आपको छोटे-छोटे दिखाई देते हैं ये माइटोकॉन्ड्रिया। तो ये ग्रेनुलर रूप में या फिलामेंटस छोटी रोड के समान आपको दिखाई देते हैं। अब हम बात करते हैं कॉन्ड्रियोम को समझते हैं। कॉन्ड्रियोम क्या है? कॉन्ड्रियोम, कॉन्ड्रियोम को समझना बहुत आसान है। जब आप किसी सेल को देखते हैं तो सेल में आपको जितने भी माइटोकॉन्ड्रिया जो दिखाई देते हैं उन सबको मिलाकर हम कह देते हैं कॉन्ड्रियोम, यानी total number of mitochondria in a single cell. एक सरल एक बोलती जो सिंगल सेल है उसमें आपको जितने भी माइटोकॉन्ड्रिया जो दिखाई देते हैं उसके जितने भी टोटल नंबर ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया हैं उनको हम कॉन्ड्रियोम नाम देते हैं। जैसे कि इस सेल में भी आप देख पा रहे हैं वन टू थ्री, हालांकि ये कम दिखाए गए हैं लेकिन आपको पता चल गया कि लगभग 300 से लगभग 800 तक जो माइटोकॉन्ड्रिया है एक नॉर्मल सेल में ये पाए जाते हैं। इनसे ज़्यादा भी हो सकते हैं ये और इनसे कम भी हो सकते हैं ये। अब हम बात करते हैं माइटोकॉन्ड्रिया की स्ट्रक्चर के बारे में, स्ट्रक्चर ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया की संरचना के बारे में। हम ये जान चुके हैं कि माइटोकॉन्ड्रिया एक सेल ऑर्गेनेल है, एक कोशिका का अंगक है, इसमें दो मेम्ब्रेन पाई जाती है। तो सबसे महत्वपूर्ण बात, ये double membrane bounded cell organelle है। तो इसमें पहली जो मेम्ब्रेन है वह है आउटर मेम्ब्रेन है, दूसरी जो मेम्ब्रेन है उसको हम कहते हैं इनर मेम्ब्रेन, और थर्ड जो इसका भाग होता है उसको हम मैट्रिक्स कहते हैं। यानी आउटर मेम्ब्रेन सबसे बाहरी बाहर का आवरण, इनर मेम्ब्रेन ये अंदर की तरफ का आवरण होता है, और मैट्रिक्स जो इनर मेम्ब्रेन के फोल्डिंग के द्वारा कुछ अंदर ही अंदर की तरफ जो पदार्थ भरा हुआ होता है उसको हम मैट्रिक्स कहते हैं। डायग्राम को देखिए, डायग्राम में आपको सबसे बाहर की तरफ यहाँ आपको आउटर मेम्ब्रेन जो इसकी कवरिंग है, ये जो कवरिंग है पूरी जो कवरिंग है ये है इसके आउटर मेम्ब्रेन। अंदर की तरफ ये जो आपको फोल्डेड स्ट्रक्चर में जो दिखाई दे रही है ये इसकी इनर मेम्ब्रेन है, ये इनर मेम्ब्रेन है। इसको इस तरह से बना सकते हैं आप, ये माइटोकॉन्ड्रिया की बाहरी मेम्ब्रेन, ये हो गई आउटर मेम्ब्रेन, और इसके अलावा जो अंदर वाली जो मेम्ब्रेन है इस तरह से फोल्डिंग हो जाती है इसमें, और ये फोल्ड होकर क्रिस्टा स्ट्रक्चर बनाती है, यानी ये फोल्ड हुई स्ट्रक्चर को हम क्रिस्टा कहते हैं। ये हो गई इनर मेम्ब्रेन। इन इनर मेम्ब्रेन के द्वारा अंदर की तरफ एक सेक निर्माण किया जाता है। इसमें जो कुछ पदार्थ भरा हुआ रहता है, इस पदार्थ को हम कहते हैं मैट्रिक्स। जैसे कि यहाँ पर आपको अंदर की तरफ कुछ पदार्थ भरा हुआ दिखाई दे रहा है, ये है मैट्रिक्स। यानी डबल मेम्ब्रेन जो स्ट्रक्चर कैसे हो गई, एक आउटर मेम्ब्रेन हो गई, एक इनर मेम्ब्रेन हो गई। थिकनेस की बात करें, एक्चुअली ये भी मेम्ब्रेन है, सेल के बाहर भी मेम्ब्रेन पाई जाती है, तो इनकी भी थिकनेस लगभग बाहर की जैसे ही होती है, लेकिन थिकनेस ऑफ ईच मेम्ब्रेन, इस मेम्ब्रेन की जो थिकनेस होती है लगभग 60 से 70 एंगस्ट्रॉन्ग इसकी थिकनेस होती है, या हम यूँ कहें इसकी जो मोटाई होती है इतनी होती है। सिर्फ एक ही एक के बारे में बात हो रही है यहाँ पर, जैसे कि इसका हमने ले लिया तो इसका लगभग 60 से 70 एंगस्ट्रॉन्ग इसका डायामीटर हो सकता है, या आप इसके कहें कि मोटाई हो सकती है। ऐसे ही 60 से 70 अंदर वाली जो मेम्ब्रेन है उसकी भी मोटाई इतनी ही रहती है। Both membrane form perimitochondrial space. दोनों जो माइटोकॉन्ड्रिया की जो मेम्ब्रेन है, जिसको हम आउटर और इनर कह रहे हैं, इन दोनों के बीच में स्पेस पाया जाता है, इसको हम कहते हैं इनर जो पेरी माइटोकॉन्ड्रियल स्पेस। डायग्राम को वापस क्रिएट करते हैं, जैसे कि ये आउटर मेम्ब्रेन हो गई और अंदर की तरफ ये मेम्ब्रेन है, ये आउटर मेम्ब्रेन, ये इनर मेम्ब्रेन, अंदर कुछ भरा हुआ है उसको हम मैट्रिक्स कह रहे हैं। अब इन दोनों मेम्ब्रेन के बीच में जो ये स्थान है, ये जो गैप है, उसको हम कहते हैं पेरी माइटोकॉन्ड्रियल स्पेस। इसको हम ये नाम देते हैं, जिसको हम इंटरमीडिएट स्पेस, पेरी माइटोकॉन्ड्रियल स्पेस, यानी दो माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन के बीच में स्थित है। इंटरमीडिएट स्पेस दो के बीच में स्थित है। आउटर चैम्बर भी कहते हैं। आउटर चैम्बर क्योंकि जो सेंटर का जो मैट्रिक्स का भाग होता है उसको हम कह देते हैं इनर मेम इनर चैम्बर, इसको हम कह देते हैं इनर चैम्बर। अंदर की तरफ ये चैम्बर का निर्माण हो रहा है और ये जो बाहर है उसको हम आउटर चैम्बर कहते हैं। Perimitochondrial space is sixty to hundred angstrom in wide. इसकी हम चौड़ाई की बात करें या इसकी मोटाई की बात करें तो ये लगभग 60 से 100 एंगस्ट्रॉन्ग तक होता है। इनर मेम्ब्रेन, इनर मेम्ब्रेन क्या है? इनर मेम्ब्रेन यानी अंदर वाली जो मेम्ब्रेन है वो फॉर्म क्रिस्टी बाय इनफोल्डिंग, यह क्रिस्टी का निर्माण करती है, कैसे? इनफोल्डिंग करके। यहाँ पर आपको सबसे बाहर outer membrane, then inner membrane, inner membrane की अंदर की तरफ फोल्डिंग हो रही है। आप इस डायग्राम में पैरेलल ये ऐसे बना सकते हैं, ये इसमें इनफोल्डिंग हो रही है। इन इनफोल्डिंग को हम कह देते हैं क्रिस्टा, इनको हम कहते हैं क्रिस्टी, क्रिस्टी कह देते हैं, सिंगुलर को हम क्रिस्टा कहते हैं। इस तरह से इसमें इनफोल्डिंग हो गई है। इनर चैम्बर कंटेन मैट्रिक्स, और इसकी फोल्डिंग से ये बाहर की तरफ, बाहर की तरफ एक चैम्बर विकसित करती है जिसको हम कहते हैं इंटर मेम्ब्रेन स्पेस या आउटर चैम्बर, आउटर चैम्बर भी कह देते हैं। और अंदर की तरफ जो तैयार हुआ है वो मैट्रिक्स भाग होता है, और इस मैट्रिक्स भाग को हम कह देते हैं कि ये इनर चैम्बर है। ये हो गया इनर चैम्बर। मैट्रिक्स में क्या होता है, यानी अंदर जो भाग है उसमें क्या भरा होता है? मैट्रिक्स कंटेन प्रोटीन, मैट्रिक्स में प्रोटीन पाए जाते हैं, एंजाइम्स पाए जाते हैं, आरएनए पाया जाता है, राइबोन्यूक्लिक एसिड पाया जाता है, राइबोसोम्स पाए जाते हैं। अब राइबोसोम्स सेवेंटी एस भी पाए जा सकते हैं और फिफ्टी फाइव एस भी पाए जा सकते हैं। एस का मतलब स्वेदवर्ग यूनिट के बारे में। यहाँ पर अलग-अलग ऑर्गेनिज्म में अलग प्रकार से पाए जाएंगे। हमने ये भी पढ़ा है सेवेंटी एस राइबोसोम प्रोकैरियोटिक में पाए जाते हैं, यहाँ पर भी सेवेंटी एस राइबोसोम्स पाए जा रहे हैं। इसके अलावा फिफ्टी एस राइबोसोम्स भी पाए जाते हैं, ह्यूमन में फिफ्टी एस राइबोसोम्स पाया जाता है। जो सेवेंटी एस राइबोसोम्स है वो प्रोकैरियोटिक के समान है। इसके अलावा कुछ और माइटोकॉन्ड्रिया के गुण ऐसे होते हैं जो इसको प्रोकैरियोटिक के साथ जोड़ने का काम करते हैं, इसलिए इसे माइटोकॉन्ड्रिया को हम किसी प्रो जो एक बैक्टीरिया से ओरिजिन मानते हैं कि ये कोई बैक्टीरिया किसी यूकैरियोटिक सेल में एंटर कर गया और इसके बाद में ये इसमें एनर्जी बनाने लग गया। तो यह है जो राइबोसोम्स है, सेवेंटी एस राइबोसोम्स पाए जा रहे हैं। इसके अलावा मैट्रिक्स भाग में फॉस्फोलिपिड्स पाए जाते हैं, डीएनए पाया जाता है। डीएनए कंटेंट देखो न्यूक्लियस में पाया जाता है, एक तो केंद्रक में पाया जाता है, दूसरी जगह होती है क्लोरोप्लास्ट में पाया जाता है प्लांट्स में, और जो एनिमल सेल में ये जो, अ, माइटोकॉन्ड्रिया है उसमें भी डीएनए पाया जाता है, तो वो स्थान माइटोकॉन्ड्रिया है।
डीएनए की संख्या दो से छः डबल स्टैंडर्ड सर्कुलर डीएनए पाया जाता है। डीएनए डबल स्टैंडर्ड में पाया जाता है और ये सर्कुलर फॉर्म में पाया जाता है और इनकी संख्या दो से छः तक हो सकती है एक सिंगल माइटोकॉन्ड्रिया में। जैसे कि माइटोकॉन्ड्रिया में आपको राइबोसोम्स दिखाई देंगे, ग्रेन्यूल्स दिखाई देंगे, इसके अलावा आपको डीएनए कंटेंट दिखाई देगा, इसमें कुछ आरएनए भी पाया जाता है, आरएनए कंटेंट आपको दिखाई देगा, एंजाइम्स आपको दिखाई देंगे। इस प्रकार से कई सारी जो पदार्थ हैं इसमें पाए जाते हैं, एंजाइम्स पाए जाते हैं। अब हम इसमें मेम्ब्रेन को समझते हैं। मेम्ब्रेन इसमें महत्वपूर्ण होती हैं। दो membrane, double membrane bounded cell organelle हैं, जिसमें हम सबसे पहले आउटर मेम्ब्रेन के बारे में पढ़ते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया के जो सबसे बाहर मेम्ब्रेन है उसके बारे में, जैसे कि माइटोकॉन्ड्रिया को एक बार फिर से बना लेते हैं। ये माइटोकॉन्ड्रिया की अं-, अंदर वाली मेम्ब्रेन ये फोल्डिंग हो रही है, जबकि ये है आउटर मेम्ब्रेन और अंदर वाली है ये इनर मेम्ब्रेन। तो आउटर मेम्ब्रेन के बारे में हम जानते हैं। आउटर मेम्ब्रेन यूकैरियोटिक ओरिजिन, यानी आउटर मेम्ब्रेन में जो कंपोजिशन होता है उसके आधार पर हम ये बताते हैं कि उसका ओरिजिन यूकैरियोटिक होता है, यानी यह विकसित मेम्ब्रेन होती है। मोर परमिएबल, यह है मोर अधिक पारगम्य होती है फॉर मेटाबॉलिक सब्सटेंसेस, जो भी उपापचयी जो पदार्थ होते हैं उनके लिए ये अधिक पारगम्य होती है। इसमें कंपोजिशन की बात करें, यानी इसमें मेम्ब्रेन में 40% लिपिड पाया जाता है एंड 60% प्रोटीन पाया जाता है। यानी आप जब ध्यान से देखेंगे तो इसमें लिपिड कंटेंट 40% पाया जाता है एंड प्रोटीन 60% पाया जाता है। एंजाइम्स में मोनोएमाइन ऑक्सीडेज एंजाइम पाए जाते हैं। ये एंजाइम कहाँ पर पाए जा रहे हैं? जो ये मेम्ब्रेन है इस मेम्ब्रेन में पाए जा रहे हैं। जो भी चीज़ें पाई जा रही है ये मेम्ब्रेन में पाई जा रही है, जैसे कि monoamine oxidase, NADH, cytochrome reductase, fatty acid CoA ligase. ये जो एंजाइम है ये स्पेसिफिक हैं कि ये बाहरी वाली मेम्ब्रेन पर ही पाए जाते हैं। इसके अलावा porins protein found in dominant, बाहर वाली मेम्ब्रेन में पोरिन्स प्रोटीन मुख्यतः पाई जाती है, बहुत अधिक संख्या में पाई जाती है। पोरिन्स का पाया जाना इसकी पारगम्यता को बढ़ाता है। किसकी? आउटर मेम्ब्रेन की जो परमिएबिलिटी अधिक होने का जो कारण होता है वो पोरिन्स प्रोटीन के कारण ही होता है। आप ये बात ध्यान रखेंगे जो क्योंकि प्रोटीन पोरिन्स के बारे में पूछा जा सकता है कि पोरिन जो प्रोटीन है वो कहाँ पर अधिक मात्रा में पाई जाती है। Less enzymes found in this membrane compare to outer membrane. अगर हम आउटर मेम्ब्रेन की तुलना करें सॉरी, आउटर मेम्ब्रेन नहीं, इनर मेम्ब्रेन से। इसको हम इनर मेम्ब्रेन से तुलना करेंगे। Less, less enzymes found in this membrane compare to inner membrane. Inner membrane तो एंजाइम बहुत सारे पाए जाते हैं, बाहरी वाली मेम्ब्रेन में एंजाइम्स कम पाए जाते हैं। अगर क्योंकि हम देखेंगे कि इनर मेम्ब्रेन वास्तव में किस में भाग ले रही है वो हम समझते हैं। अब हम समझते हैं इनर मेम्ब्रेन के बारे में। इनर मेम्ब्रेन को हम प्रोकैरियोटिक ओरिजिन मानते हैं। सेलेक्टिवली परमिएबल होती है, यानी ये चयनात्मक पारगम्यता रखती है, यानी कुछ पदार्थों को ये अंदर लेती है और अधिकांश कुछ पदार्थ होते हैं उनको ये बाहर कर देती है, उनको अंदर आने नहीं देती है। कंपोजिशन में देखेंगे तो इसमें 20% लिपिड होता है। अगर आप कंपेयर करो तो यहाँ पर 40% आउटर मेम्ब्रेन में 40% लिपिड पाया जा रहा था, जबकि इनर मेम्ब्रेन में 20% लिपिड पाया जाता है एंड 80% प्रोटीन पाया जाता है इनर मेम्ब्रेन में। यानी अधिकांश इनर मेम्ब्रेन का जो, जो सेल मेम्ब्रेन का जो कंपोजिशन है उसमें 80% प्रोटीन पाया जाता है। कार्डियोलिपिन, कार्डियोलिपिन एक लिपिड है, present 7 times more in inner membrane compare to outer membrane. जो इनर मेम्ब्रेन है उसमें कार्डियोलिपिन बहुत अधिक संख्या में पाई जाती है। अगर इसको आउटर मेम्ब्रेन, बाहर वाली मेम्ब्रेन से हम तुलना करें तो बाहरी वाली मेम्ब्रेन से 7 गुना अधिक कार्डियोलिपिन जो लिपिड है वो इनर मेम्ब्रेन में पाया जाता है। सक्सीनेट डिहाइड्रोजिनेज, इसका नाम आप ध्यान रखेंगे, सक्सीनेट डिहाइड्रोजिनेज जिसको हम मार्कर एंजाइम कहते हैं, यानी पूरे एनिमल सिस्टम में, यानी पूरी सेल में ये सिर्फ इनर मेम्ब्रेन में हमें मिलता है। ये जो सक्सीनेट डिहाइड्रोजिनेज एंजाइम है ये इनर मेम्ब्रेन में पाया जाता है। दिस मेम्ब्रेन कंटेन प्रोटीन, इस मेम्ब्रेन में protein, electron carrier enzymes and coupling factors पाए जाते हैं, जो कि E T S electron transport system या इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में भाग लेते हैं और ऑक्सीडेटिव फास्फोरिलेशन के द्वारा एटीपी का निर्माण करते हैं। Inner mitochondrial membrane form of cristae, ये इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन क्या कर रही है, क्रिस्टी का निर्माण कर रही है। Cristae word given by Palade, Palade वैज्ञानिक थे, इन्होंने जो क्रिस्टी टर्म है इसको प्रपोज किया था। ये इनफोल्डिंग ऑफ मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर होती है, जो वास्तव में क्रिस्टी क्या है, जो मेम्ब्रेन की इनफोल्डिंग होती है, अंदर की तरफ फोल्डिंग होती है। अब एक स्पेशल टर्म है मायोप्लास्ट। मायोप्लास्ट क्या होता है उसको हम समझ लेते हैं। मायोप्लास्ट को आप सिंपली ऐसे भी समझ सकते हैं कि ऐसा माइटोकॉन्ड्रिया जिसमें आउटर मेम्ब्रेन नहीं पाई जाती है, यानी आउटर मेम्ब्रेन हम उसको हटा दें और सिर्फ सिर्फ और सिर्फ इनर मेम्ब्रेन उसमें पाई जाए, उसको हम कहते हैं मायोप्लास्ट।
Mitochondria without outer cell membrane is called mitoplast, उसको हम माइटोप्लास्ट कहते हैं, जिसमें जो आउटर मेम्ब्रेन है, आउटर सेल मेम्ब्रेन है, वो नहीं पाई जाए। आउटर आप सिंपली मेम्ब्रेन भी कह देंगे। Outer membrane is remove by use of ये डिजिटोनिन जो सब्सटेंसेस हैं उसको यूज़ करते हुए आप बाहर की जो मेम्ब्रेन है उसको रिमूव कर सकते हैं। ये केमिकल आप चाहें तो ध्यान रख सकते हैं। नेक्स्ट इसी में हम बात करने वाले हैं। अब हम बाहर वाली मेम्ब्रेन और अंदर वाली मेम्ब्रेन के बारे में तो समझ चुके हैं, लेकिन अंदर वाली जो मेम्ब्रेन है वो क्रिस्टी बना रही है और क्रिस्टी के ऊपर कुछ स्पेशल संरचना पाई जा रही है, उनको हम डायग्राम में समझते हैं। ये आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। सबसे पहले हम देखते हैं आउटर मेम्ब्रेन और ये इनर मेम्ब्रेन है। ये इनर मेम्ब्रेन है, बीच में इंटर मेम्ब्रेन स्पेस पाया जाता है। अब आप जब इनर मेम्ब्रेन को जब आप ध्यान से देखेंगे तो इसकी संरचना में आपको dot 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 structure आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है, यहाँ पर भी आपको दिखाई दे रही है। इसमें जो जो क्रिस्टी है, ये जो क्रिस्टी बना रही है, ये जो फोल्डिंग है, ये इनको हम क्रिस्टी कहते हैं। इन क्रिस्टी के ऊपर कुछ संरचना पाई जा रही है। इन संरचनाओं को हम कहते हैं ऑक्सीजोम्स। समझते हैं इनको। Inner mitochondrial membrane have stalked particle. इनको हम स्टॉक्ड यानी इनके पास में स्टॉक होता है, एक वृंत होता है, एक तने जमान संरचना होती है और ये स्टॉक्ड पार्टिकल कहलाते हैं। इनको स्टॉक्ड जो पार्टिकल रख रहे हैं इनको कंबाइनली हम कहते हैं ऑक्सीजोम। इनको कहते हैं ऑक्सीजोम या एफ वन पार्टिकल, या इनको नाम दिया गया है एफ वन पार्टिकल या एलिमेंट्री पार्टिकल्स, या एक और नाम दिया गया है Fernandez Moran particle, Fernandez Moran particle. इनको ये इतने सारे नाम दिए गए हैं। और वास्तव में जो ये क्रिस्टी है, इस क्रिस्टी के ऊपर जब आप देखेंगे तो ये ये क्रिस्टी है, ये एक क्रिस्टी है, इस क्रिस्टी के ऊपर ये क्रिस्टी है माइटोकॉन्ड्रियल, ये आउटर मेम्ब्रेन है, ये आउटर मेम्ब्रेन है और ये है इनर मेम्ब्रेन। और इनर मेम्ब्रेन में आप देख रहे हैं ये इसकी फोल्डिंग हुई है, क्रिस्टी का निर्माण हुआ है, ये क्रिस्टी है। इस क्रिस्टी के ऊपर इस तरह की स्ट्रक्चर पाई जा रही है, इसको हम कहते हैं एफ वन पार्टिकल, ऑक्सीजोम या एलिमेंट्री पार्टिकल्स या फर्नांडेस मोरान पार्टिकल। समझते हैं एक एक टर्मिनोलॉजी को। ऑक्सीजोम, ऑक्सीजोम ऑक्सी वर्ड आ रहा है ऑक्सीजन से संबंधित, तो क्योंकि ये ऑक्सीजन को यूज़ करते हैं, ऑक्सीजन का प्रयोग करते हैं और ऑक्सीजन का प्रयोग करके ये एटीपी बनाते हैं। Term was propose by Lehninger. Lehninger के द्वारा ये शब्द जो प्रपोज किया गया था, उनके द्वारा दिया गया था।
Oxysomes discover by Humberto Fernandez Moran. इसका पूरा नाम है हम्बर्टो फर्नांडेज मोरान। इस जिसको डिस्कवर किया था ऑक्सीजोम को, उन वैज्ञानिक का नाम है, एक ही वैज्ञानिक है ये। In oxysomes enzyme ATPase is present which is discover by E Raker. इस ऑक्सीजोम में, ये ऑक्सीजोम बहुत ही महत्वपूर्ण संरचना है। इस ऑक्सीजोम में जो एंजाइम पाया जाता है, यहाँ इसका जो ये जो ऊपर वाला जो हेड रीजन है उसमें A T A T P S enzyme पाया जाता है और इसको जो डिस्कवर करने का श्रेय रेकर को दिया जाता है। The mitochondrial F zero and F one synthetase enzyme complex, और वास्तव में ये पूरा एक कॉम्प्लेक्स बना देता है। ये पूरा एक कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर है जिसमें सबसे एक पार्ट होता है एफ वन पार्ट, इसको हम एफ वन पार्ट कहते हैं, और जो अंदर की तरफ धसा हुआ भाग होता है इसको हम कहते हैं एफ ज़ीरो पार्ट। जो एफ वन है present on the matrix side, ये मैट्रिक्स साइड में प्रेजेंट होता है। जैसे कि ये मेम्ब्रेन है तो ये इस तरह से अरेंजमेंट रहते हैं इनका, यानी आप अगर इसको ऐसे तरह से बनाते हैं, इस तरह से, तो इसकी मेम्ब्रेन में ये इस तरह से दिखाई देंगे, इस तरह से, इस तरह से ये पाए जाते हैं। तो ये मैट्रिक्स साइड में प्रेजेंट होते हैं and made by nine sub unit. और एफ वन वास्तव में कोई सिंगल स्ट्रक्चर नहीं है, ये कोई सिंगल स्ट्रक्चर नहीं है। समझते हैं, डायग्राम को एक बार क्लियर करते हैं। ये वास्तव में कोई सिंगल स्ट्रक्चर नहीं है। एफ वन जो है वास्तव में ये नाइन सब यूनिट से मिलकर बना हुआ होता है। इसमें थ्री अल्फा, ये प्रोटीन की संरचना है, थ्री बीटा, गामा एक सिंगल, डेल्टा एंड एप्सिलॉन, ये इसकी यूनिट पाई जाती है। इसके अलावा एफ जीरो है, एफ जीरो है ये तीन सब यूनिट से मिलकर बना होता है, ए बी एंड सी, जिसमें ए वन, बी टू और सी टू में, सी टू में जो सी टेन से ट्वेल्व तक भी यूनिट पाई जाती है। ये बात हुई हमारे ऑक्सीजोम पार्टिकल के बारे में। अब इस डायग्राम को जब आप ध्यान से देखेंगे तो आपको इसमें अंदर धसा हुआ जो भाग होता है उसको हम एफ जीरो कहते हैं और ये जो आगे उभरा हुआ जो भाग होता है इसको हम एफ वन पोर्शन कहते हैं। इन दोनों के बीच में जो एक भाग होता है उसको हम स्टॉक कहते हैं या तना कह सकते हैं आप।
आप इस डायग्राम में इसमें ये धागेनुमा आपको संरचना दिखाई दे रही है, ये वास्तव में डीएनए कंटेंट है। अब हम समझते हैं माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए के बारे में। माइटोकॉन्ड्रियल यानी जो माइटोकॉन्ड्रिया में जो डीएनए पाया जा रहा है उसके बारे में। Mitochondrial DNA double stranded circular DNA होता है, ये हमें समझ में आ गया। Two to six circular DNA present in one mitochondria, एक सिंगल माइटोकॉन्ड्रिया में दो से छः डबल स्टैंडर्ड सर्कुलर डीएनए पाया जाता है, जैसे कि आपको यहाँ पर भी दिखाई दे रहा है। Size similar with prokaryotic cell, यानी माइटोकॉन्ड्रिया का जो डीएनए है उसकी साइज प्रोकैरियोटिक सेल के समान होती है, लगभग चार से दस माइक्रोमीटर इसका जो साइज होता है इतना होता है और ये प्रोकैरियोटिक के समान बताता है। Mitochondrial DNA is discovered by Nass and Das. Nass and Nass के द्वारा माइटोकॉन्ड्रिया माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए के को डिस्कवर किया गया था, खोजा गया था। इसमें लगभग तेरह जीन पाई जा रही थी, जबकि इन ह्यूमंस माइटोकॉन्ड्रिया है, ये ह्यूमंस में लगभग सोलह हज़ार पाँच सौ उनसठ, लगभग sixteen thousand five hundred sixty nine base pair पाए जाते हैं। किसमें? माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए में, एंड लगभग थर्टी सेवन जीन्स पाई जा रही है। ये ह्यूमन में पाए जाने वाले माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में बात है। ये यहाँ पर जो माइटोकॉन्ड्रिया दिखाया गया है ये एक एनिमल सेल है। इसमें ये जो माइटोकॉन्ड्रिया है उसमें ये जो पार्ट है वास्तव में ये माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए है, और इस माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए को हम एक को देखें तो इस प्रकार की स्ट्रक्चर होती है जिसमें ये कुछ जीन को यहाँ पे दर्शाया गया है। ये है माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए के बारे में बात। अब हम समझते हैं एक स्पेशल थ्योरी जिसको एंडोसिम्बायोटिक थ्योरी कहते हैं। एंडो, एंडो का मतलब हो गया विद इन, सिन का मतलब हो गया टुगेदर एंड बायोस का मतलब लिविंग, यानी जो एक अंदर की तरफ साथ साथ रहते हैं। तो क्या मतलब हुआ? Endosymbiotic theory propose by Lynn Margulis. Margulis द्वारा एंडोसिम्बायोटिक थ्योरी को प्रपोज किया गया था, प्रस्तावित किया गया था। यानी इन्होंने ये बताया कि वास्तव में ये जो माइटोकॉन्ड्रिया का जो ओरिजिन होता है वो किसी बैक्टीरिया के एंटर यूकैरियोटिक सेल में एंटर होने से हुआ है। डिवीज़न बाय सिंपल फिजन या हम कहें बाइनरी फिजन के द्वारा डिवीज़न होता है। माइटोकॉन्ड्रिया में जो विभाजन होता है वो सिंपल फिजन के द्वारा होता है, जैसे कि बैक्टीरिया में जैसे होता है वैसे ही इसमें भी होता है। अगर हम माइटोकॉन्ड्रियल जीनोम को देखें तो वो एक बैक्टीरिया के जीनोम से सिमिलरिटी शो करता है। रिकेट्सिया, रिकेट्सिया जो एक बैक्टीरिया है, एक बैक्टीरिया है, इस बैक्टीरिया के साथ उसका जीनोम है, माइटोकॉन्ड्रिया का जो जीनोम होता है वो समानता दर्शाता है। जब आप इसको ध्यान से देखेंगे तो इसको माइटोकॉन्ड्रिया को सेल विद इन सेल भी कहा जाता है, कई बार ये कहते हैं, पुराने टर्मिनोलॉजी यूज़ की जाती है। इसके अलावा माइटोकॉन्ड्रिया एक सेमी ऑटोनोमस ऑर्गेनेल्स है, क्योंकि seventy S ribosomes in plant, क्योंकि सेवेंटी एस राइबोसोम्स प्लांट में जो पाया जा रहा है वो प्रोटीन सिंथेसिस करता है, and fifty five S and sixty S ribosomes in animal, ये भी प्रोटीन सिंथेसिस में मदद करता है और कुछ मात्रा में ये प्रोटीन बना लेते हैं। संपूर्ण प्रोटीन की आवश्यकता उनको न्यूक्लियस से बनाने की आवश्यकता नहीं होती, ये खुद का भी अपना प्रोटीन संश्लेषण कुछ मात्रा में कर लेते हैं, इसलिए इसको सेमी ऑटोनोमस सेल ऑर्गेनेल कहा गया है। समझते हैं chemical composition of mitochondria. Mitochondria के केमिकल कंपोजिशन के बारे में। माइटोकॉन्ड्रिया में जो पार्ट होता है प्रोटीन पार्ट होता है, लिपिड में फॉस्फोलिपिड एंड ग्लिसराइड्स पार्ट होते हैं। प्रोटीन में 65 अधिकांश मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है। हमने बाहर वाली मेम्ब्रेन और अंदर वाली मेम्ब्रेन का कंपोजिशन बात कर चुके हैं। इसके अलावा फॉस्फोलिपिड चार परसेंट होता है, ग्लिसराइड्स इसमें 29% होता है, आर आर एन एस पाए जाते हैं, टी आर एन ए पाए जाते हैं, डबल स्टैंडर्ड सर्कुलर डी एन ए पाया जाता है, मिनरल्स पाए जाते हैं, आयन पाए जाते हैं। देखो आर आर एन ए पाया जा रहा है और टी आर एन ए भी पाया जा रहा है, तो यानी ये जो प्रोटीन बनाने में मदद करते हैं। अब हम बात करते हैं माइटोकॉन्ड्रिया के कार्यों के बारे में, फंक्शंस ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया के क्या कार्य होते हैं? जैसा कि हम जानते हैं कि माइटोकॉन्ड्रिया को एक सेल का पावर हाउस कहा जाता है, यानी पावर हाउस और प्लांट के रूप में ये क्या कार्य करता है। एक सेल में यह एनर्जी बनाने में काम करता है। Complete oxidation and form ATP, यह भोजन का जो कंप्लीट, यानी हम यूँ कहें कि ग्लूकोज का जो कंप्लीट ऑक्सीकरण होता है उसके लिए माइटोकॉन्ड्रिया रेस्पॉन्सिबल होता है, और इस कंप्लीट ऑक्सीडेशन के फलस्वरूप एटीपी बनती है। एटीपी कहाँ बनती है? इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में, और electron transport inner mitochondrial membrane में उपस्थित होती है। Energy currency for cell, the cell, ATP को हम जो सेल की ऊर्जा भी कहते हैं। अदर एनर्जी कंपोनेंट्स, कुछ और भी कंपोनेंट्स होते हैं जिनसे जैसे कि यूटीपी, जीटीपी और सीटीपी। इसके अलावा mitochondria site for Krebs cycle, Krebs cycle का स्थान होता है। बीटा ऑक्सीडेशन यहाँ पर होता है और electron transport system, oxidative phosphorylation की प्रक्रिया भी यहीं पर होती है। एरोबिक रेस्पिरेशन में भी मदद करता है। सिंथेसिस ऑफ इंटरमीडिएट्स, इसके अलावा यह कुछ इंटरमीडिएट्स बनाने में मदद करता है, जैसे कि साइटोक्रोम का निर्माण होता है वो माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, हीमोग्लोबिन का निर्माण होता है वो माइटोकॉन्ड्रिया में, स्टेरॉइड का जो निर्माण होता है वो माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। Formation of amino acid, amino acid का जो निर्माण होता है वो भी माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, जैसे कि glutamic acid, aspartate, alpha glutarate. आपने ध्यान होगा क्रेब साइकिल में कुछ पदार्थ बीच बीच में जो बन रहे थे वो वास्तव में अमीनो एसिड हैं और उनकी कई प्रकार के मेटाबॉलिज्म में वो प्रोटीन के निर्माण में भाग लेते हैं। यहाँ पर बहुत सारे एटीपी का जनरेशन हो रहा है, इसका मतलब ये पावर हाउस की तरह काम कर रहा है। कैसे कर रहा है? ग्लूकोज आया, ग्लूकोज का हमने क्या किया, ग्लूकोज का हमने ग्लाइकोलाइसिस किया, ग्लाइकोलाइसिस में कुछ एनएडीएच और एफएडीए, एनएडीएच बने हैं। इसके बाद में पायरुविक एसिड बनकर क्रेब साइकिल में एंटर किया और ये क्रेब साइकिल जो होता है वो माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स भाग में होता है। क्रेब साइकिल होने से ये जो भी एफ ए डी एच टू और एन ए डी एच जो बने हैं इनको इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन के थ्रू भेजा जाता है और एटीपी का जनरेशन होता है। इस प्रकार ये सेल का पावर हाउस की तरह काम करता है, सेल को ऊर्जा का, ऊर्जा के प्रदान करने का कार्य कर रहा है। इसके अलावा स्टोरेज ऑफ कैल्शियम, कैल्शियम का स्टोर करना इसका कार्य होता है। थर्मोजेनेसिस यानी ये उष्मा उत्पादन करने में भी मदद करता है। Formation of spiral in middle part of sperm, जो स्पर्म होता है जैसे कि यहाँ पर आपको डायग्राम में दिखाई दे रहा है, जो इसका बीच वाला जो पार्ट होता है, जो शुक्राणु का जो बीच का भाग होता है, उसमें स्पाइरल शेप बना लेते हैं माइटोकॉन्ड्रिया आपस में मिलकर, और यह इसमें एनर्जी प्रोवाइड करवाता है। डिग्रेडेशन ऑफ टॉक्सिक सब्सटेंसेस, जो जहरीले पदार्थ होते हैं उनका डिग्रेड करने का कार्य भी माइटोकॉन्ड्रिया का होता है। जैसे कि अमोनिया को ये डिटॉक्सीफाई करके उसको यूरिया में कन्वर्ट करते हैं। इसके अलावा साइटोप्लाज्मिक हेरिडिटरी, जो साइटोप्लाज्मिक हेरिडिटी है, साइटोप्लाज्म के द्वारा जो वंशानुगति होती है उसमें माइटोकॉन्ड्रिया का रोल होता है। इसमें हम यूँ समझ सकते हैं कि जब हम ये जानते हैं एग के पास में माइटोकॉन्ड्रिया पाया जा रहा है और स्पर्म में जो एग पाया जा रहा है वो इतना योगदान नहीं देता है, वो तो सिर्फ एनर्जी प्रोवाइड कराता है। तो मदर के, ये फीमेल और ये मेल का गैमीट हो गया, मदर का जो साइटोप्लाज्म है यानी उसमें साइटोप्लाज्म में वास्तव में क्या भी है, उसमें माइटोकॉन्ड्रिया भी पाया जा रहा है। तो माइटोकॉन्ड्रिया जैसा मदर में होगा वैसा का वैसा वो जनरेशन में नहीं ट्रांसफ़र हो जाता है और ये हेरिडिटी करता है, यानी मादा में जो जैसा माइटोकॉन्ड्रिया होगा वैसा के वैसा वो चला जाता है। रोल इन अपोप्टोसिस, इसके अलावा अपोप्टोसिस में भी ये मदद करता है। अपोप्टोसिस क्या होता है? प्रोग्राम सेल डेथ, यानी जिस सेल को भी ख़त्म करना होता है उसके लिए कुछ एंजाइम्स इसमें माइटोकॉन्ड्रिया में पाए जाते हैं।
ये हुई इसके फंक्शन के बारे में बात। अब हम इसका लास्ट बात समझते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया को हम जान चुके हैं कि ये सेमी ऑटोनोमस ऑर्गेनेल्स हैं, ये बात आप ध्यान रखेंगे। इसका रीज़न क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया में डीएनए पाया जाता है। हालांकि सेमी कहा गया है क्योंकि न्यूक्लियस से आरएनए बनता है, आरएनए से प्रोटीन बनती है और ये माइटोकॉन्ड्रिया में इंपोर्ट किए जाते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया में डाले जाते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया का खुद का डीएनए भी आरएनए बनाता है, आरएनए से प्रोटीन का निर्माण होता है। यानी because the growth and proliferation of mitochondria are controlled by both nuclear genome and its own genome, क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया का जो जितना भी पदार्थ बन रहा है वो न्यूक्लियर जीनोम और खुद के जीनोम के द्वारा कंट्रोल हो रहा है, इसलिए इसको ये टर्मिनोलॉजी दी गई है। ये थी माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में जानकारी। उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा। Thank you.